जब जब भी बात आती है most affordable compact SUV of India की तो पहले तो केवल नाम निसान मेगनाइट का आता था पर आप सबसे ज़्यादा confusion होता है in between the निसान मेगनाइट एन रेनोल्ड केगर तो आई आज आपका confusion दूर करते हैं दोनों को compare करते हैं और देखते हैं कि basically क्या अंतर है the difference in between the magnet and the kegger और यह भी जानेंगे क्या किर कौन सी ज़्यादा भैतर है यहने कि आपको निसान मेगनाइट तुरंट लेनी चाहिए या फिर रेनोल्ड केगर का आपको वेट करना चाहिए क्योंकि दोनों की डिजाइन्स आपस में काफी ज़्यादा different है तो इसलिए different सबसे बग आपस में सेम तो क्या रेनोल्ड के गर मेगनाइट से भी कम दाम पर आएगी या फिर रेनोल्ड के गर की जो प्राइजिंग रहेगी वह मेगनेट से हाई रहेगी इस वीडियो में मैं आपके सारे सवालों को जवाग दूंगा सो गाइस विदाउट विस्टिंग अगर बात करें यहां पर एक्स्टिरियर की या फिर डिजाइन की तो मैं इस पर अलड़ी वीडियो बना चुको हूँ अगर बात करें सेफटी फीचर की तो हां मैगनाइट और किगर दोनों का जो प्लेटफोर्म है वो आपस में सेव हैं किगर और मैगनाइट दोनों ही मॉडियोर CMA प्लस प्लेटफोर्म पर मनी हैं सो बेसिकली यह सेम प्लेटफोर्म है या फिर एक अपग्रेड़ेट प्लेटफोर्म है क्विड और रेडिको के कंपेरिशन में सो अगर मुझे लगता है सेफटी पॉइंट ओफ यू कि मैं दोनों को कंपेर करूं तो आपस में दोनों सेम ही होना चाहिए अगर यह सपोस एंड केप में आई तो प्रॉबेवली मुझे इसा लगता है कि यह टू स्टार या फिर त्री स्टार रेटिंग लाएंगी मोस्ट प्रॉबेवली तो मुझे इसा लगता है कि टू स्टार मेक्स टू मेक्स रेटिंग हमें मेगनाइट या फिर किगर की देखने को मिलेगे क्योंकि जो CMA A plus platform है वो इतना ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं है जितना स्ट्रॉंग टाठा की कार्स में रहता है मैं किसी भी तरह कोई को डिसापांटिंग नहीं करने कोशिश कर रहा हूं निसान या फिर रेनॉट के बायार को पर ultimate सच्छा है तो यही है सो यह तो बात हो गई platform की अगर बात करें dimension की तो क्या रेनॉट किगर की dimension उपन नीचे होगी magnet के comparison में सो जो dimension निसान मेगनेट की वही as it is dimension आपको किगर में भी देखने को मिलने वाली है यानि कि अगर किगर की dimensions और wheel based ground clearance की बात करें तो किगर की लेंथ होगी लगबग 3994 mm width की बात करें तो वो रहेगी 1758 mm और height की बात करें तो वो रहेगी 1572 mm और wheel based रहेगा करेब 2500 mm यानि कि आपको इस particular price range में काफी जाधा अच्छा dimension भी मिल रहा है अच्छा package भी मिल रहा है that means more headroom and more legroom in the compact SUV यानि कि आपको खर्च करना ह है केवल एक hatchback या फिर compact hatchback का भाव और आपको मिलेगा compact SUV तो उन लोग के लिए काफी ज़्यादा अच्छा और best option है ground clearance की बात करें तो किगर का ground clearance रहेगा करीब करीब 205 mm कम अब मैं आप से question पूछता हूँ मुझे comment करके बताए कि Nissan Magnet ground clearance कितना है काफी वीडियो में बता चुक हो Nissan Magnet में तो आप उजह comment करके बताना तो क्या किगर और magnet के ground clearance से हैं में या फिर अंतरे इसको भी comment करके बताना जैसे कि हम जानते हैं कि मेगनाइट का जो बूट स्पेस है वो है 336 लीटर तो केगार का भी बूट स्पेस लगबग इसके आसपास ही रहना चाहिए मुझे इसा लगता है कि केगार का बूट स्पेस थोड़ा सा ज्यादा हलका रहेगा as compared to the मेगनाइट है 336 से तो मुझे इसा लगता है 350 लीटर यहां पर किगार को देना चाहिए इसका मतलब कि मेगनाइट में आपको ज्यादा अच्छा लेगरूम देखने को मिल सकता है अगर बूट इस पर आपको किगार में ज्यादा मिलाता हूं पर उसके भी अपने एडवांट शाप है एरोडानेमिक के लिए फिट हैं पर किगार भी पीछे नहीं रहती है जिसमें आपको कैप्चर ट्रिवर एसबेलर स्कुईट की जलग दिखने को मिल जाती है जहां पर आपको फ्यूचरिस्टिक लेडी डियारेल्स दिखने को मिल जाते हैं है एडलेम्स मिल जाए क्योंकि क्वेड के अलावा रेनॉल्ड में केगर यह कैसा ऑप्शनल जो की काफ़े ज़्यूचरिस्टिक लगती दिस लाइक अवेन्यू हेक्टेर एंड है रियर हम क्योंकि अलग से जितनी भी गाडिया है एक तो कम गाडिया है जिस तरीके से यह प्लेटफॉर्म पर बन छोड़ देता हम यह दो बात हो गई यहां पर इसके एक्स्टिरियर की डामेंशन के बारें बात कर लिए अब लागे हाथ इसकी पावर ट्रेंड के बारें बात कर लेते हैं तो क्या इसमें कोई 1.2 लीटर वाला इंजन देखने को मिलेगा नहीं इसमें आपको वहीं एंज साले लोग पूछ रहेते हैं हम मेर मेरा तो य का 1.0 लीटर दम देख़ा पाएगा पा權 लोगों को बिठा के तो यहां पर दम निकल जाएगे पाच लोगों के आके हिली एरिया में 1.0 लीटर इंजन चलाएंगे वो भी कॉंपक्ट एस्वी के साथ ना बहुत सो लोग कहते हैं कि पावर ट्रेंड में कुछ चेंजेस कर देंगे काफी कुछ मेजर देखने को मिल जाएंगे पर अपार्ट फ्रॉम देट इसकी बॉड़ी है यह जिरो लीटर टर्बो पैट्रोल इंजन जो बहुत करता है हंड्रेट भी एच्पी की फित वन सिस्टी एनेम ऑफ टॉर्क और अगर आप सीवीटी वाला वर्जिन लेंगे तो वह हंड्रेट भीएच्पी की पावर पर 152 एनेम का टॉर्क प्रोडूस करेगा अगर आप हान में रखते हुए ही आप सीवीटी लेए हैं सीवीटी ऑटोमेटिक के साब से एक अच्छा अप्शन है अगर डी सीटी को भी मैं कंपेर करूं तो डेफिनेटली मैं कहूंगा जो इसका आटोमेटिक ट्रांस्मिशन वह आईट्वेंटी के कंपेरिजन में भी काफी ज्य पुश्टाट स्टॉप बटन एलेक्ट्रोनिकली एडजेस्टेबल विंग मिरर्स एंड और्टोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यह सारे उप्शन आपको कि गार में देखने को मिलेंगे जो कि अल्टिमेटली में मिलते हैं पर गेरा एक कदम आगे बर जाती है क्यूंकि उस और हाई स्पीड अलाम सिस्टम भी देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा में पॉइंट की कि यह कब तक लौंच हो सकती है सब फॉर मिटर है डेफिनेटली नेक्स्ट यह लौंच होगी जो मेक्जिमन प्रोबिलिविटी है आने की वो मार्च में है य तहाँ बढ़ी आप लग्रत निकालते है सो देफिनेटली वह यह पहले देखेगे कि मैगनेट में धिक्कत है क्या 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 कमिया है तो देफिनेटली जो लोग रुख सकते है उन्को एक अच्छा प्रोड़क्ट देंको मिल सकता है और अच्छा बेता proud act है जब ब् Turkish organizing log something login सकता है जो भी मैगनाइट की कम्यां है वो नेक्स्ट साल आगे की रूप में मौजूद हो जाएंगी उनको भी रुखना चाहिए जो स्टार्टिंग प्राइज रहेगी वही क्याल साब थोड़ सा वेट कलूरक और अच्छा प्रोड़क देखने को मिल जाएगा आपको एंडवेच लेवल्स थोड़ से कम हो जाएंगे एक क्वालिटी और प्रोड़क देखने को मिल जाएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर कर देना घ्लमति खलए टज़क देखने को मौऱक बच्छा